सीता समझ गई है कि उर्मिला आई है और संकोच में अपने पती से मिली भी नहीं रही है और लक्षमन इतना संकोची है कि मिलेगा भी उर्मिला से तो भाबी ने बुला के का कि बिटा इधर आओ लक्षमन ने का जी भाबी वो मेरी कुटिया में बिटा फूलों की डाली रखी है वो जरा डाली उठालाओ माला बनानी है देवताओं के लिए उनको पता है कि उनकी कुटिया में और्मिला बैठी है उन्हें लगा इस बहाने ही दोनों थोड़ा मिल लेंगे उत्साह में भरे हुए लक्षमन के भाबी का काम करने जाना हूँ खट-खट-खट-खट-खट पहुँचे जैसे ही जौपणी के दरवाजा खोला रंदर गुसे देखा और मिला सुचके देखिए क्या बीती होगी जिससे बिना बात किये चले आए जिससे बिना अनुमती लिए चले आए सब्त-थपेदी के साथ फेरों में जिसके साथ शपत खाई थिए कि तेरा साथ नहीं छोड़ूँगा राम के अनुराग में जिसे छोड़ कर चले आए वो उर्मिला और जिसने अपनी बड़ी बहन सीता को आदर्शमाना और इस बात को स्वीकार कर लिया कि कोई बात नहीं चले गए तो कोई बात नहीं वो लक्षमन दोने दूसरे के साथ कैसे सामने आये होंगे मेरे उपवन के हरिण मेरे बाग के हिरन आज वनचारी मेरा हिरन आज जंगल गूम रहा है इस पर आप माता उर्मिला को याद करना मेरे उपवन के हिरन आज वनचारी मैं बाद नलूगी तुम्हें तजोब है भारी ठोड़ो दरो हमत इस मंच वर तीन दिन से मेरे पार्शमे आशिरवाद की मुद्रा में शेष्र नाग के प्रतरी लक्षमन लाल खड़े है उनके लिए पहली बार एक तंक्ति पढ़ आउं अमा कंत जी की उसमन ने कहा कि दुनिया में हर आदमी की परचाई काली है एक राम ही प्रत्वी पे आए जिनकी अजली परचाई है जिसे लक्षमन कहते हैं अजली परचाई है बाब ने अच्छी बात लिखिए बारही से निज हित्पति जानी लचमन राम चरन रति मानी मेरा एक बड़ा प्रियक वी है बच्चा वो लकींपुर से आगे गाव में रहता है ज्यान ज्यान नान असका ज्यान प्रकाश अकुल ज्यान ने चंद बेज जारों बच्चे पैदा हुए थोड़े-थोड़े अंतर पर पालने में लिटाए गए कि पालने में लखनवे राम जी लिटाए गए लेटते ही करुणा सदन चुप हो गए राम तो लेटते ही चुपो गए हलका था पालना हिला वशिष्ट कड़े हैं दृश्वरत कड़े कि पालने में लखन वे राम जी लिटाए गए लेट ते ही करुणा सदन चुप हो गए किन्तु लक्षमन कुछ ऐसा ते जो रोए उन्हें रोता देक धरती गगन चुप हो गए राजवेद आये कोई रोग ने बता सका तो जो तिशी भी करके यतन चुप हो गए लक्षमन कैसे चुप हुए रोते हुए गुरु ने उठाया और लखन को राम के चरण में लिटाया तो लखन चुप हो गए गुरु ने उठाया और लखन को राम के चरण में लिटाया तो लखन में चुप हो गए और वो नोड़ा वाले है हमेने परसों बताये आपको कि कुमार जी अपने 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 राम करानी है अनका क्या हो गया और छोटे भाई से मुकदमा चला था जमीन का वो जीत गया वाह राम की कहानी सुनेंगे भाई पर मुकदमा करके नेतिकता को कोई कुआ भी ना मिले जिसमें डूब के मर जाए पूसरी मां हमारी को समित्रा लक्षमन पूछने के लिए गए कि मां मैं आयोध्या में रहूं या जंगल जा रहे उनके साच चला जाओं तो माने क्या का आयोध्या कोंसे अध्या जो पे रामसिया वन जाई समित्रा जैसी मा लक्षमन जैसा प्यारा सा बच्चा कहती है बेटा जो पे रामसिया वन जाई आवद तुम्हार काम का चुनाई अवद में तुम्हारे क्या काम है बहर है दिख्यार हें और राम तो फिर भी हमारी मा के साथ है सीता कहे एक सत्संग है एक स्थने की डौर है माना की ग्रहस्त में नहीं है तपस्या का जीवन है लेकिन फिर भी एक दूसरे की सुनतो रहें और यहां पती-पत्नी बैटे हो तो वो इस बात को मैसूस करेंगे जो 20 वर्ष, 25 वर्ष बिता चुके हैं एक समय आता है जब आपका कोई प्रेम का बहुत ज़्यादा दोर नहीं होती एक दूसरे के सहाचरे की होती है कि रहनी चाहिए यहीं और पती को भी लगता है यह रहनी चाहिए और पत्नी को भी लगता है कि रहना चाहिए हमारे महेश्वर तिवारी ने पंक्ती लिखी है इस हॉल में बैटी सारी भावियों को और माओं को समर्पित करता हूँ एक तुम्हारा होना क्या से क्या कर देता है एक तुम्हारा होना क्या से क्या कर देता है बे जुबान छट दीवारों को घर कर देता है राम के साथ तो फिर भी सीता है हमारी माता औरमिला तो अकेली है उनसे तो पूछा भी नहीं गया है कि अनुमती ली जाए कि मिली जाए एक दृष्य है चित्रकूट में जहाँ पहली बार उर्मिला, मांडवी और शुत्कीर्ती आई हैं अपनी सास के साथ राम को मनाने तो सीता तो बड़ी बहन है बड़ी बहन है छोटी बहनों का हित समझती है लड़कियों में होता है कि छोटी की बाद समझ लेती है माता पिता कि अवश्रक्ता नहीं होती है खुदी कर देती है सीता समझ गई है कि उर्मिला आई है और संकोच में अपने पती से मिली भी नहीं रही है और लक्षमन इतना संकोची है कि तो बाभी ने बुला के का कि बिटा इदर आओ लक्षमन ने का जी बाभी वो मेरी कुटिया में बेटा फूलों की डाली रख्य है उजरा डाली उठालाओ माला बनानी है देवताओं के लिए उनको पता है कि उनकी कुटिया में अर्मिला बैठी है उन्हें लगा इस बहाने ही दोनों थोड़ा मिल लेंगे उत्साह में भरे हुए लक्षमन की भाभी का काम करने जाना हूँ खट-खट-खट-खट-खट पहुँचे जैसे ही जौपणी के दरवाजा खोला रंदर गुसे देखा और मिला सोचके देखिए क्या भीती होगी जिससे बिना बात किये चले आए जिससे बिना अनुमत ही लिए चले आए सब्त पेदी के साथ फेरों में जिसके साथ शपत खाई थी कि तेरा साथ नहीं छोड़ूँगा राम के अनुराग में जिससे छोड़ कर चले आए वो उर्मिला और जिसने अपनी बड़ी भेंसीता को आदर्शमाना और इस बात को स्वीकार कर लिया कि कोई बात नहीं चले गए तो कोई बात नहीं वो लक्षमन दोने दूसरे के साथ कैसे सामने आये हो उर्मिला खड़ी होई मुस्कुराई है मेरे उपवन के हरिण मेरे बाग के हिरन क्या बढ़िया बात कही है कलकत्ता वालो मेरे बाग के हिरन मेरे उपवन के हिरन आज वनचारी मेरा हिरन आज गल जंगल गूम रहा है और अगली पंक्ती क्या बोली इस पर आप माता और मिला को याद करना मेरे उपवन के हिरन आज वनचारी मैं बाढ़ न लूगी तुमें तजो बहे भारी छोड़ो दरो मत मैं तो देखने आई हूँ कि मेरे उपवन में जो हिरन खेलता था जंगल में कैसा कूद रहा है उनका मन बढ़ा कर रही है और लक्षमन ने भी कितनी अद्वुद बात कही लक्षमन ने कहा कि तुम मेरी केवल पत्नी नहीं हो इस पर भी लक्षमन को तारीब देना आशिरवाद लेना उनसे कि हम उन्हें स्मरन कर रहे हैं लक्षमन ने कहा कि भावी की बहिना तुम तुम के वल पतनी नहीं हो तुम जगजन्नी भारतेश्वरी सीता की छोटी बहन हो उनके योग्यवर है राम त्रेलोग के का स्वामी तो ऐसी ही पतनी सिसात वरता लेकिन मुझे पता नहीं कि मैं इतना योग्य हूँ या नहीं हूँ कि मैं जगजनी की छोटी बेहन का पती बन सकूँ मैं उस योग्या बनने के लिए जंगल में आया हूँ आज ताकि मैं तेरे योग्या बनने के लिए कि भावी की भगनी तुम केवल अर्थ नहीं मेरे उपभोग तपने दो बन में कुछ मुझ को बनने दो केवल निजीयोगे हैं मुझे थुड़ी तपस्या करने दो अपने लायक बनने दो तुम तो कौन हो मेरी पत्नी थोड़ी हो तुम तुम पहले सीता की बहन हो खांदान पुर में केवल राम के पीछे चलने वाला एक लड़का मुझे इस लाइक तुम ने दो कि सीता माता किसी को परिचे कराएं और कहें कि यह मेरी चोटी बहन का पती है है यह को तुम पहले है